राम राम भाई सभी साथियों को, जितने भी अपने Haryana Police Male Constable वाले भाई हैं, जितनी भी अपनी फीमेल कांस्टेबल वाली बहनें हैं, सभी को राम राम। देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है अपनी कोर्ट की जो हियरिंग थी और हमें एक तारीख और मिल चुकी है, वो भी एक तारीख नवंबर को मिली है। तारीख छोटी है लेकिन तारीख तो हमें एक बढ़ गई है। हमारा जो प्राइवेट वकील किया था उसने एक वर्ड भी कल नहीं बोला है कोर्ट में। तो सबसे मेन बात यह है कि अब हमें लास्ट स्टेज पर भर्ती आने के बाद में चुप नहीं होना। ये इलेक्शन जो है इस भर्ती का जरिया बन सकते हैं। आपने कल चेयरमैन साहब का जवाब भी सुन लिया होगा, बयान सुन भी लिया होगा, उसमें क्या बोला है कि आपकी जो भर्ती है वो आपने जल्दबाजी करके रिजल्ट निकलवाया है, उस वजह से भर्ती फंस गई, ठीक है। और वही चेयरमैन साहब हमें पहले ये बोल रहे थे कि अभी भाई हमने इस रिजल्ट को बहुत अच्छे से निकाला है, इसके लिए चाहे हमें सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़े हम जाएंगे। तो यहाँ पर बातें देखना, पहले क्या बोली जा रही थी, अब क्या बोली जा रही हैं। तो अब आप लोगों के ऊपर है इस भर्ती को बचाना है या नहीं बचाना। लास्ट बिल्कुल देखो, अगर ये इलेक्शन विधानसभा वाले उप विधानसभा वाले इलेक्शन हो जाएंगे तो उसके बाद में हमारे पास में कोई चारा नहीं है धक्के खाने के अलावा। लेकिन अभी है हम भाई 31 तारीख को, इस 31 को भाई काफ़ी साथियों से बात हो चुकी है जो हरियाणा पुलिस में सिलेक्टेड है। साथ में ही अपने जो केडी भाई हैं, केमिस्ट्री वाले भाई, उनको सब जानते भी हैं, बहुत अच्छे बंदे हैं, जिन्होंने मतलब उनसे भी बात हो चुकी है। और साथ में ही अपने विक्की व्लॉग वाले भाई, आप सभी जानते हैं, तो विक्की व्लॉग वाले भाई राहुल से भी हमारी बात हो चुकी है। तो 31 तारीख को भाई, 31 ये दो दिन बाद, मतलब कल कल का दिन है बच्चों को जोड़ने के लिए, जितने बच्चों जोड़ने हैं हमें जोड़ने हैं। और साथ में ही 31 तारीख को हम सुबह 8 बजे वहां पर क्या करेंगे, मतलब अभी टाइमिंग जो है ना वो 8 बजे फिक्स नहीं है, अभी मैं आपको बता दूंगा उसकी टाइमिंग भी। ये आपको जुड़े रहना दो दिन के लिए, एक्टिव रहना हमारे साथ में। लेकिन टाइमिंग, टाइमिंग को छोड़ के तारीख जो है वो 31 तारीख रखी गई है। और हमें क्या करना है, जितने भी साथी हैं वो चलेंगे आदमपुर, पूरे हरियाणा में जो सिलेक्टेड भाई हैं जिनको ज्वाइनिंग सच में लेनी है, तो उनके लिए अभी अपने कमेटी के पास में पैसे बचे हुए हैं। साथियों ने जो हरियाणा पुलिस की ज्वाइनिंग के लिए पैसे दिए थे ना, वो अभी उनके पास बचे हुए हैं। तो मैं उनसे भी आग्रह करूंगा कि सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए भाई जितने भी अपने साथी हैं, एक मतलब 2 या 3 बस करी जाएं, बिल्कुल मतलब उस पैसों से बस करके जहां पर आदमपुर के लिए बस करी जाएं। और वहां पर क्या है, बच्चे जितने भी डिस्ट्रिक्ट से होंगे, जहां जहां रास्ते में पड़ेंगे, सभी बच्चे उस बस से अपने आदमपुर पहुंचेंगे। साथ में ही बोर्डिंग जो है ना वो बैनर वगैरह बनवाए जाएं, उसमें बैनर में साफ-साफ ऊपर लिखा हुआ होना चाहिए नो जॉब नो वोट, बात खत्म। बहुत दिन हो चुके हमने वेट करते करते, हमारा अधिकार है, अपनी सरकार हमने बनवाई है, अपना मतलब इतने दिन हो गए हमारी भर्ती पूरी नहीं करवा पाई, तो वो किस बात की सरकार है भाई। तो हमारा हक है भाई, हमें करना पड़ेगा भाई, अपना वोट तभी जाएगा जब हमारी ज्वाइनिंग होगी। तो नो जॉब नो वोट, इसमें किसी को कुछ दिक्कत लगती है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अपने मोबाइल नंबर के साथ में कि भाई मुझे दिक्कत है, आप मुझसे बात करो, मैं एक बार बात करके आपसे कोशिश करूंगा कि भाई आपको समझा पाऊं या फिर कुछ चीज़ें क्या पता आप मुझे समझा दो, तो हम एक बार बात तो करेंगे। लेकिन जितने भी साथी यहाँ पर इस चीज़ में मुहिम को आगे बढ़ाना है ना, वो शेयर जरूर करते रहे इस वीडियो को हर जगह। और जितने भी अपने कमेटी के मेंबर हैं जिनके पास में अभी पैसे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है, मैं बात भी कर लूंगा, उनसे रिक्वेस्ट है भाई सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए, मतलब जो भी रूट बनता है ना उस रूट के लिए एक बस कर लो स्टार्टिंग से, उस रूट में जितने भी बच्चे आएंगे वो आपको मिलते रहेंगे, सबको बैठाओ और निकलो। तो यहाँ पर हमें ये काम करना है, इस चीज़ को सक्सेस बनानी है और अपने साथी जितने भी आपके लिंक में जो बच्चे हैं उनको भी जोड़ के रखना है। पैसे देकर तो मान लीजिए नहीं आ पाते कभी बच्चे कि भाई पैसे लग रहे हैं हम नहीं जाएंगे, लेकिन खुद बस अपनी फ्री है, आपने पैसे दे रखे हैं पहले से, आपने पैसे पहले से दे रखे हैं तो देने की जरूरत नहीं है, उन्हीं पैसों में से आपकी बस हो जाएगी, उन्हीं पैसों में से आपके बैनर वैनर बन के तैयार हो जाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप सभी लोग तैयार रहना बस और अपने सभी साथी को जोड़ लो। और बाकी जो बस का जो रूट वगैरह जो भी होगा वो आपको बता दिया जाएगा। किसी को लगे कि ये कदम जो है वो गलत उठा रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Thank you so much. Video को लाइक और शेयर सब जगह कर दो जिससे ये बात फैल जाए, क्योंकि हमारे पास में सिर्फ आज का और कल का दिन है। Thank you so much.